हमने अपनी जिंदगी में एक कथा सबको बताई और हमारे जीवन की एक बहुत प्रचलित कथा है। हम जिस गांव में रहते थे, छोटे गांव में आज भी रहते हैं, छोटे से परिवार से और आज भी छोटे परिवार से। लोगों को लगता है कि महात्मा के पास बहुत हाई फाई है, बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं। सच बात यह है कि सब किराए की हैं, अपने बाप की कुछ नहीं है। वो तो हम आए तो हमारी बहन, विधायिका बहन बोली, आप आज हमारी गाड़ी पे बैठोगे, पूछो किस पर, रोल्स रॉयल पे। हमारे भी जलवा हो गए मुंबई में। हमने भी कहा खोलो गेट, और हम भी बैठे तो लोगों को लगा कि बाबा बहुत ऊंचा है, छोटी मोटी पे तो बैठ ही नहीं रहा। पर हकीकत यह है कि अपने राम फक्कड़ के फक्कड़ अभी भी लोन लेके जिंदगी जीते हैं कई बार, क्योंकि जितना आता है उतना कन्या विवाह है और तीन साल से भंडारा चलता है सो चला जाता है। तो हम अपनी जिंदगी की बात बता रहे थे कि हम जिस गांव में रहते उसका नाम गड़ा है। गड़ा में हम जहां रहते थे, पड़ोसी के पास में उस जमाने में टीवी आई, टीवी ब्लैक एंड व्हाइट। हम भी देखने गए, छोटे थे, हम भी देखने गए, टीवी देखने गए। टीवी देखने पहुंचे तो दस बारह दिन तो खूब देखी। तेरहवें और चौदहवें दिन उन महाशय को पता नहीं कौन सी खुजली हुई, हमारे जाते ही उन्होंने टीवी बंद कर दी। हम बाहर निकले, हमने कुछ बोला नहीं। हम चाहते तो ये भी बोलते कि आज के बाद तुम्हारे घर नहीं आएंगे, हमारे कारण तुमने टीवी बंद कर दी, तुमसे हमारा रिश्ता खत्म। लेकिन हमने ये नहीं बोला माई बाप, हम बचपन से ही कबाड़ी आदमी थे। वापस आए, हमारी माँ एकांत में एक छोटे सी झोपड़ी में हम रहते थे। हमारी माँ, पिता, हमसे छोटा छोटी बहन और हमसे छोटा भाई, पांचों लोग बिना लाइट के कमरे में रहते थे। वो भी छप्पड़ वाले कमरे में, टूटा फूटा मकान था, उसी में रहते थे। हमारी माँ का माँ बाहर बैठी थी, एक बिस्तर था, उसी पर हम दोनों भाई लेट जाते थे, बाकी सब जमीन में लेटते थे। अंधेरा था, माँ ने पूछा, दीपक जल रहा था, माँ ने पूछा बेटा रात हो गई, आज बड़ी जल्दी टीवी देखकर आ गया। हमारी आंखों में आंसू आ गए। माँ को क्या बोले, हमने कहा हाँ माँ आज हम जल्दी आ गए, हम आते हैं। पीछे हमारे एक नाला है जहां मकान है पुराना, हम मकान के उस पीछे नाले के पास गए, तीन घंटे रोए कि काश आज हम अमीर होते तो हमारी खुद की टीवी होती। भैया बन जाते हैं लाखों रिश्ते जब पैसा पास होता है, टूट जाता वो रिश्ता गरीबी में जो सबसे खास होता है। हमने मां को कुछ नहीं बताया, हम वापस आए, तीन घंटे रोते रहे, लेकिन रोते रोते हमने प्रण लिया कि आज के बाद धीरेन्द्र कृष्ण टीवी देखेंगे तो अपने बाप की खरीद कर देखेंगे, वरना किसी टीवी की तरफ नाक आंख उठाकर नहीं देखेंगे।
और कर्मकांडी ब्राह्मण थे, गांव में कर्मकांड करते थे। हमने कर्मकांड शुरू किया, डेढ़ साल तक सत्यनारायण की कथा, रामचरितमानस की पूजा पाठ आदि करवाया, किसी का उद्यापन करवाना, संकल्प करवाना, गृह प्रवेश करवाना, गाड़ी का पूजन करवाना, पांच पांच ग्यारह ग्यारह रुपया हमको मिलता था। अवस्था हमारी बहुत छोटी सी ही थी। हमने अड़तीस सौ रुपए जोड़े एक एक रुपया से, खाया नहीं पिया नहीं, अड़तीस सौ रुपए जोड़कर हमने एक ब्लैक एंड व्हाइट टीवी खरीदी। उस बीच में जहां भी जाते थे और उसके मकान में टीवी लगी है तो हम देखते नहीं थे टीवी की तरफ, क्योंकि दृढ़ता प्रतिज्ञा थी कि टीवी देखेंगे तो अपने बाप की देखेंगे। किसी उस जमाने में नया नया बस का प्रचलन चला, बस में वॉल्वो कोच, और अगर बस पर यात्रा करनी हो तो सब लोग टीवी में मस्त रहते थे, हम नीचे देखते थे। और मेरे माई बाप जब हम टीवी लेकर आए और सवा किलो मिठाई लेकर आए, और भगवान की कृपा, उस वक्त हमारे पास ऐसी कोई सिद्धि नहीं आई थी, भगवान की कृपा के जिन महानुभाव ने हमको भगाया था उनकी टीवी फूक गई। वो हमारे घर आए, हमारे घर आए, हमने उनको लड्डू दिया, एक प्रसाद उनके लिए बचा कर रखा था। उन्होंने कहा बेटा, वो हमारे रिश्ते में कुछ लगते थे, उन्होंने कहा बेटा अपनी टीवी तो थी, काय को अड़तीस सौ रुपया बर्बाद किया, अपनी सुधरवा लेते, इसी को देखते। हमने कहा thank you. वो समझ नहीं पाए, बोले मतलब? हमने कहा धन्यवाद। वो समझ नहीं पाए मतलब? हमने मन ही मन कहा कि ना तुम उस दिन भगाते ना हम अपनी टीवी ले आते। और ये होती है भगवान की कृपा कि आज वो हमको टीवी पर देखते हैं। ये हमारी महिमा नहीं है, भगवान की, किसकी कृपा है? भगवान की कृपा है, बालाजी की कृपा है, हमारी कोई महिमा नहीं है। मेरे पागलों, हम तो साधारण इंसान थे, हैं, लेकिन हम एक बात कहते हैं, हमने जो भोगा है अब वो तुमको नहीं भोगने देंगे। अब तुम्हारी आंखों में आंसू, हमने जो अपनी मां को पीड़ा में देखा, एक साड़ी में एक एक साल देखा, अब हम चाहेंगे भारत की कोई मां इतनी परेशान ना रहे। इसलिए बागेश्वर धाम पर हर वर्ष कन्या विवाह शुरू किया। अब तो हमने एक और प्रण लिया, क्या करते हैं लोग, हमारी कथा करवाते अपना फोटो चमका देते हैं। अब हमने प्रण लिया कि अब कथा तो करेंगे, पर उससे जो भी मिलेगा हम बुंदेलखंड में कैंसर हॉस्पिटल बनाएंगे। हम अपने लिए नहीं कर रहे हैं, ना अपने लिए जी रहे हैं, ना हमारी कोई निजी इच्छा है। हमारी इच्छा सिर्फ इतनी है, आप लोग, हमसे लोग पूछते हैं आपकी दक्षिणा क्या, हमने कहा कोई दुखियारा जब मुस्कुरा देता ना, यही हमारी दक्षिणा है। तो आप लोग चिंता मत करो, प्रभु का भजन करो। हम सामूहिक अर्जी आज लगा देते हैं, तुम्हारा पर्चा नहीं बना क्योंकि इतने लोगों से मिलना, डेढ़ लाख लोगों से छह सात साल लग जाने। हम आओ ऐसे ही बुढ़ापो आ गो।
ये तो ही तप जाने हमें। लेकिन हम एक बात समझ गए, मुंबई एक दो दिन का विषय नहीं, छह सात दिन यहाँ रहना चाहिए हमको। तो अब तो और <clears throat> कल थाने में, थाने के बाद बिल्कुल लगा हुआ भिवंडी थाने के इंडियन कॉरपोरेशन के सामने हमारे रुद्र प्रताप त्रिपाठी जी जो हमारे बहुत ही प्रिय हैं, उनके द्वारा लगभग एक डेढ़ एकड़ में बागेश्वर बालाजी का स्थान बनवा रहे हैं। हमारी कोई इच्छा नहीं, लेकिन हम, उन्होंने कहा गुरुजी इस बहाने आप आते रहेंगे, हम दो तीन महीने में मुंबई में धर्म विरोधियों की ठटरी बारने आते भी रहेंगे। <laughs> और चिंता मत करो, ये धर्म विरोधी कुछ दिन बाद भारत में नहीं दिखेंगे। हाँ, भारत में रहना है तो सीताराम कायदे में रहोगे तो हाँ, नहीं तो हनुमान जी की तरफ से ठटरी बार दी जाएगी। बोलो सीताराम, जोर से बोलो, और जोर से बोलो।